नमस्ते दोस्तों मैं हूँ शिवम गही रहे और आलिमन कुप्पिटर सोलूशन में दोस्तों आपका सौगत है तो आज कोड़े में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ दोस्तों किस तरह हम हमारे विंडोस के टास्क बार में अपना नाम किस तरह शो करा सकते हैं अगर हम हमारे विंडोस की टास्क बार में आपना नाम किस तरह लगाया जाता है तो आईए शुरू करते तो वीडियो स्टार्ट केने से पहले मैं आप सभी को बता देना चाहूंगा दोस्तों एक वीडियो हमने अल्ट्रेटी बना कर रखी है जैसे कि आप मारे कम्पूटर को हम किस तरह रिनेम कर सकते हैं ठीक है अगर आपने वो वीडियो वाच नहीं किये होगी दोस्तों तो हमारे विंडोस के टास्ट बार में हमारे कम्पूटर का नाम यहां पर लगा रखा है जैसे कि शिवं यह एक यूनिक आइडिन्टीफायर की तरह काम करता है हमारे कॉम्पूटर में अगर कोई और यूजर अगर हमारा सिस्टम यूज करता है तो उसे पता चल जाता है कि य हम आ जाते हैं फोल्डर में यहां पर न्यू फोल्डर आपको क्रियेट कर लेना है और इस फोल्डर का नाम रखना है आप जो रखना चाहते हो विंडोस के टास्ट बार में राइट करना है राइट करना है राइट करने के बाद में आपको यहां पर यहां पर आप्शन में बढ़ेगा नियू टूल बार तो आपको नियू टूल बार में आ जाना है आप जैसी आजयाओगे आपको वो फोल्डर सेलेक कर लेना है यहां से जो फोल्डर है पर नीचे नाम हो रहा है जैसे कि यह एक आइदिफायर की तरह काम कर रहा है हमारे आप चाहो तो इस folder को बाद में delete भी करते सकते हो तो यह नाम यहाँ पर रहे गा ही जाएसे कि सामने आपको दिखाए दे रहा होगा दोस्तो एक मार्क तो आपको इसे आनमाक कर दीजिए तो आपका वहां से हड जाएगा तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसी और वीडियो पाने के लिए आप हमारा सबस्क्राइक कर लिजिए और अगर आपने हमारा चैनल सबस्क्राइक कर लिया है तो मैं जल्दी मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए थैंक्यू सो मच